नवरात्रि के आठवें दिन सुबह के समय जंगल में शेर और अन्य जानवर माँ महागौरी की पूजा आरती के लिए उपस्थित हुए और सभी जानवर मिलजुल कर पूजा करते हैं और भजन कीर्तन करते हुए उत्सव मानते हैं। शाम को जब आसमान में सूरज डूबने लगा और चांद की हल्की रोशनी पेड़ों पर गिरने लगी, शेर ने माँ महागौरी की कथा सुनानी शुरू की। उसने गंभीर आवाज में कहा, माँ महागौरी का स्वरूप अत्यंत सुंदर और उज्जवल है। वे श्वेत वस्त्र धारण करती हैं और उनकी सवारी बैल है। उनकी पूजा से जीवन के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं और वे भक्तों को सुख समृद्धि का आशीर्वाद देती हैं। शेर ने आगे बताया, माँ महागौरी को अपने तपस्या से शिव जी को प्राप्त करने का वरदान मिला था। जब वे कठोर तपस्या में लीन थी, तब उनका शरीर काला हो गया था। शिव जी ने उनकी तपस्या से प्रसन्न होकर गंगा जल से उनका अभिषेक किया, जिससे उनका शरीर फिर से गौरवर्ण हो गया और तभी से उनका नाम महागौरी पड़ा। उनकी पूजा करने से पवित्रता, शांति और जीवन में समृद्धि आती है। सभी जानवर इस कथा को ध्यान से सुन रहे थे। जंगल में चारों ओर चुप्पी थी, बस शेर की आवाज गूंज रही थी। माँ महागौरी की इस प्रेरणादायक कथा ने सभी जानवरों के मन को शांति और संतोष भर दिया। कथा के बाद सभी जानवरों ने मिलकर माँ की आरती किया और सभी जानवरों ने तालियों और हंसी मजाक के साथ इस विशेष दिन को मनाया। रात के अंत में जब पूरा जंगल उत्सव के रंग में डूबा हुआ था, शेर ने सभी जानवरों को संबोधित किया। उसने कहा, माँ महागौरी हमें यह सिखाती हैं कि कठिनाई चाहे कितनी भी बड़ी हो, यदि हमारा मन शुद्ध और धैर्यवान है तो हम हर संकट का सामना कर सकते हैं।